जय हिंद, नमस्कार साथियों, आपका अपने YouTube channel D K fire safety academy में आप सभी का स्वागत है। तो साथियों, आपने वीडियो का थंबनेल देखकर ही समझ लिया होगा कि आज हम किस लिए यहाँ पर उपस्थित हुए हैं, क्योंकि मैंने आपको बताया था कि वैकेंसी आई हुई है आपकी एक फायरमैन की, तो उसी के बारे में आप हम यहाँ पर चर्चा करने के लिए उपस्थित हुए हैं। तो वैकेंसी के अंदर क्या है, क्या योग्यता मांगी गई है, क्या उसके अंदर क्वालिफिकेशन है, वेट, हाइट, चेस्ट और भी क्या डिप्लोमा मांगा गया है, क्या क्या कैसे भरना है, इस, इस सभी के बारे में चर्चा करने के लिए यहाँ पर आज उपस्थित हुए हैं। तो सबसे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं, ताकि आपको इसी प्रकार की और भी वैकेंसी तथा फायर से संबंधित सभी प्रकार की इंफॉर्मेशन तुरंत प्राप्त हो सके। तो वीडियो अगर अच्छी लगी आपको तो वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों में शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलो, आज जो हम फायरमैन की वैकेंसी की बात कर रहे हैं उसके बारे में चर्चा कर रहे हैं, तो उसके बारे में आगे विस्तार से जानते हैं। तो जो आपकी वैकेंसी आई हुई है, किसकी आई हुई है? फायरमैन की। ओनली फायरमैन की वैकेंसी आई हुई है, फायरमैन की। अब इसके अंदर जो आपका सबसे पहले तो सबसे बहुत ही इंपॉर्टेंट कि सर इसके अंदर पैसे कितने लगेंगे, पैसे कितने लगेंगे, तो उसी के बारे में जो आवेदन शुल्क है, आवेदन शुल्क है वो बिल्कुल निःशुल्क है, बिल्कुल निःशुल्क है। इसके अंदर आपको किसी भी प्रकार का कोई पेमेंट देने की जरूरत नहीं है, बिल्कुल निःशुल्क है। तो आपको अब इसके अंदर योग्यता क्या रखी गई है, सबसे बड़ा डाउट कि योग्यता क्या रखी गई है, तो इसके अंदर ओनली आपके पास टेंथ पास होनी चाहिए, दसवीं पास होनी चाहिए। तो योग्यता क्या है? योग्यता है दसवीं पास, दसवीं पास इसकी योग्यता है। नेक्स्ट पॉइंट क्या है, इसके अंदर जो हाइट मांग रखी है आपकी, हाइट कितनी मांग रखी है वो इसके अंदर जो हाइट मांग रखी है आपकी वो एक पैंसठ मांग रखी है, एक पैंसठ सेंटीमीटर, एक पैंसठ सेंटीमीटर यहां पर आपकी हाइट मांग रखी है। और आपका जो चेस्ट होना चाहिए, चेस्ट कितना मांग रखा है इसके अंदर, तो चेस्ट मांग रखा है इसके अंदर इक्यासी पॉइंट पांच, इक्यासी पॉइंट पांच तो है बगैर फुलाए हुए, नॉर्मल आपका इक्यासी पॉइंट पांच होना चाहिए। बाद में फुलाने के बाद में कितना होना चाहिए, तो फुलाने के बाद में आपका होना चाहिए पिचासी सेंटीमीटर, पिचासी सेंटीमीटर आपका फुलाने के बाद में चेस्ट होना चाहिए। वेट कितना दे रखा है इसके अंदर, तो आपका हाइट चेस्ट मैंने बता दिया। अब इसका जो वेट दे रखा है, वेट कितना दे रखा है, इसका जो वजन दे रखा है भाई कैंडिडेट के अंदर वजन कितना होना चाहिए, तो वजन होना चाहिए इसके अंदर दे रखा है पचास केजी, पचास केजी आपका वेट होना चाहिए। नेक्स्ट देखते हैं अपन अब नेक्स्ट क्या है कि जो आपकी आयु है, आयु कितनी होनी चाहिए फायरमैन की जो वैकेंसी है इसके लिए आपकी जो आयु है वो कितनी होनी चाहिए, अट्ठारह से अट्ठारह से सत्ताईस, अट्ठारह से आपकी सत्ताईस आयु होनी चाहिए। और जो ये आयु की गणना है वो गणना कितनी डेट से की जाएगी, वो कितनी डेट कौन सी है, तो ये गणना आपकी होगी, ये गणना इकतीस जनवरी से, इकतीस एक दो हजार बाईस, इससे आपकी ये गणना होगी। इकतीस एक दो हजार बाईस से आपकी आयु की गणना की जाएगी। इसको आप अट्ठारह साल के कंप्लीट हो जाने चाहिए और इस डेट को आपकी आयु सत्ताईस से ज्यादा नहीं होनी चाहिए। क्लियर। अब देखते हैं जो नेक्स्ट पॉइंट है अपना। अब बिल्कुल सभी के ये रहता है कि सर इसके अंदर सैलरी कितनी मिलेगी, हम इसके अंदर लग तो जाएंगे, ये फायरमैन की जो जॉब है इसके अंदर हम लग तो जाएंगे, लेकिन सर इसके अंदर सैलरी कितनी रहेगी। तो इसके अंदर जो सैलरी दे रखी है, सैलरी दे रखी है नौ हजार नौ सौ से। इसकी जो सैलरी दे रखी है वो कितनी दे रखी है, नौ हजार नौ सौ।
नौ हजार नौ सौ से तिरसठ हजार दो सौ इसकी जो सैलरी दे रखी है वो कितनी दे रखी है, नौ हजार नौ सौ से तिरसठ हजार दो सौ ये इसकी सैलरी दे रखी है। अब इसके अंदर <clears throat> सबसे सभी के डाउट रहता है कि इसके अंदर डॉक्यूमेंट्स क्या क्या लगेंगे, क्या क्या डॉक्यूमेंट्स लगेंगे, कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स हमारे को जो <clears throat> इसके अंदर लगाने हैं, कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स हम तैयार करें, उन सभी के बारे में आप देख लेते हैं नेक्स्ट पॉइंट। तो ये सभी आपके बिल्कुल समझ में आ गया होगा। अब नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं, इसको तो मिटा देते हैं। अब नेक्स्ट पॉइंट देख लेते हैं। नेक्स्ट पॉइंट देखने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, ये इंपॉर्टेंट बात है, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए क्योंकि आपको इसी तरह की बेहतरीन वीडियो आपको मिलती रहेगी फायरमैन की जॉब से संबंधित, फायरमैन यानी फायर सेफ्टी से संबंधित जितनी भी जॉब आती हैं और जितनी भी इंफॉर्मेशन आती है उनसे संबंधित आपको वीडियो यहाँ पर मिलती रहेगी। तो अब देख लीजिए इसके अंदर क्या क्या आपको डॉक्यूमेंट्स चाहिएंगे। तो सबसे पहला तो आधार कार्ड तो कंपलसरी रहता है, हर किसी के अंदर आधार कार्ड रहता है। तो सबसे पहले तो आप लिख लीजिए आधार कार्ड। सबसे पहले तो आपका आधार कार्ड होना चाहिए और टेंथ की मार्कशीट होनी चाहिए, दसवीं की मार्कशीट, दसवीं की मार्कशीट होनी चाहिए। नेक्स्ट क्या है, मूल निवास प्रमाण पत्र भी होना चाहिए आपके पास, मूल निवास प्रमाण पत्र, मूल निवास प्रमाण पत्र भी आपके पास होना चाहिए। अब देख लीजिए नेक्स्ट क्या होना चाहिए आपके पास, जाति प्रमाण पत्र। मूल निवास प्रमाण पत्र के बाद में एक होना चाहिए आपके पास नेक्स्ट जाति प्रमाण पत्र, जाति प्रमाण पत्र।
नेक्स्ट होना चाहिए आपके पास जाति प्रमाण पत्र। अब आप फायरमैन की जॉब के लिए अप्लाई कर रहे हो तो कुछ पूछेंगे कि सर इसके अंदर एक्सपीरियंस का सर्टिफिकेट भी चाहिएगा क्या, एक्सपीरियंस का सर्टिफिकेट भी चाहिएगा क्या? तो इसके अंदर बाकायदा लिख रखा है, इसके अंदर क्या लिख रखा है, अगर अनुभव प्रमाण पत्र आपके पास है तो आप लगा सकते हो, वरना कोई जरूरत नहीं है। तो अनुभव प्रमाण पत्र, अनुभव प्रमाण पत्र इसके अंदर कोष्टक के अंदर वो भी लिख लेना अगर है तो, अगर है तो अनुभव प्रमाण पत्र अगर है तो, मनवाने मत लग जाना कि आप मनवाने लग जाओ, मनवाना बिल्कुल भी नहीं है। अगर आपके पास है तो लगा देना, वरना कोई जरूरत नहीं है। ये इसके अंदर बाकायदा बोल रखा है। नेक्स्ट क्या बोल रखा है, सबसे इंपॉर्टेंट जो ई डब्ल्यू एस वाले हैं उनके लिए। नेक्स्ट क्या बोल रखा है, अगर आपके पास ई डब्ल्यू एस कैटेगरी से लगाते हो, आप ई डब्ल्यू एस का आप प्रॉफिट चाहते हो तो आपके पास ई डब्ल्यू एस का सर्टिफिकेट होना चाहिए। ई डब्ल्यू एस का ये अनिवार्य है, अनिवार्य है। आप इसका ऐसे मत समझ लगा, अगर है तो अनिवार्य है, कंपलसरी है। ई डब्ल्यू एस तो आपको लगाना ही है। नेक्स्ट क्या दे रखा है, जो एक्स सर्विसमैन है, एक्स सर्विसमैनों के लिए क्या बोल रखा है, यदि आप भूतपूर्व सैनिक हैं तो आपको प्रमाण पत्र लगाना है कि आप भूतपूर्व सैनिक थे, उसका प्रमाण पत्र आपको लगाना है। तो भूतपूर्व सैनिक का प्रमाण पत्र, भूतपूर्व सैनिक प्रमाण पत्र ये किसके लिए है, ये भूतपूर्व सैनिकों के लिए है, आपके लिए नहीं है। और आप में से भी कोई अगर एक्स सर्विसमैन है तो एक्स सर्विसमैन अपना एक्स सर्विसमैन का सर्टिफिकेट लगाए, प्रमाण पत्र लगाए। नेक्स्ट क्या दे रखा है, इनको मैं मिटा देता हूं, स्क्रीनशॉट ले सकते हो आप अगर लेना चाहो तो।
अब इसके अंदर जो नेक्स्ट दे रखा है, नेक्स्ट क्या दे रखा है, ये तो आपके जो जितने भी सर्टिफिकेट वगैरह हैं वो हो गए, नहीं डॉक्यूमेंट्स वगैरह हैं वो हो गए। अब देख लेते हैं ये कि ये सर ये ऑनलाइन है ये ऑफलाइन है। ये देख लीजिए, ये है ये है ऑफलाइन, ऑफलाइन ये फॉर्म है। तो ऑफलाइन के अंदर आपको क्या करना है, ऑफलाइन का मैं आपको व्हाट्सएप ग्रुप और टेलीग्राम चैनल के ऊपर इसकी जो पीडीएफ है ऑनलाइन, यानी कि जो आपको ऑफलाइन भेजना है, यानी कि आपके सभी के एरिया में तो वो होगा नहीं रोजगार वाला कि आपको वहां से मिल जाएगा, तो मैं आपको क्या करूंगा कि जो व्हाट्सएप ग्रुप है अपना और टेलीग्राम ग्रुप है उसके ऊपर इसकी पीडीएफ डाल दूंगा, तो वहां से आप इसको डाउनलोड करके भर के पोस्ट ऑफिस में जमा करा सकते हो। क्या क्या करवाना है ये सभी मैंने डॉक्यूमेंट्स बता दिए, इनकी फोटोकॉपी और एक फोटो लिफाफे, जो लिफाफा आएगा आपका लिफाफे के अंदर रखनी है, एक फोटो, एक फोटो, एक फोटो आपको लिफाफे के अंदर रखनी है। नेक्स्ट क्या है, जो एक लिफाफा है, आप ये सभी डॉक्यूमेंट्स तो एक लिफाफे के अंदर रख ही दोगे, लेकिन एक छोटा सा लिफाफा और लेना है आपको। उसके अंदर आपको क्या करना है, उस लिफाफे के अंदर आपको आपका जो एड्रेस है, आपका खुद का एड्रेस है, वो लिख लेना है, उसके ऊपर लिख देना है, क्योंकि जो आपका एडमिट कार्ड है वो उसी छोटे लिफाफे के अंदर आएगा, तो आपको उसका उसके ऊपर आपका एड्रेस लिख देना है, मोबाइल नंबर सहित, क्योंकि जो पोस्टमैन होता है उसको कभी एड्रेस का भी नहीं पता रहता, कभी कभी तो कुछ पोस्टमैन रहते हैं ऐसे तो उनको पता नहीं रहता, तो आप ऐसे कर सकते हो, अपने मोबाइल नंबर लिखकर उसके ऊपर सेंड करना। तो एक लिफाफा स्वयं का डाक पता लिखा हुआ, एक लिफाफा, एक लिफाफा स्वयं का, स्वयं का डाक पता लिखा हुआ। क्या करना है कि जो एक लिफाफा उस लिफाफे के अंदर रखना है जिसके अंदर आप डॉक्यूमेंट्स रख रहे हो, उसके अंदर एक लिफाफा स्वयं का यानी एड्रेस लिखा हुआ होना चाहिए, वो रख देना आप इसके अंदर रख देना, राइट। आप देख लेते हैं लास्ट जो पॉइंट है आपका, क्योंकि पूछेंगे कुछ तो कुछ कि सर ये वैकेंसी किसके अंदर आई हुई है। वैसे तो मैं आपको पी डी एफ डाल दूंगा उसके अंदर, तो आप वहां से पता कर सकते हो, लेकिन फिर भी मैं बता देता हूं। तो ये वैकेंसी आई हुई है भारतीय तटरक्षक बल, भारतीय तटरक्षक बल, ये वैकेंसी आई हुई है भारतीय तटरक्षक बल के अंदर आई हुई है, डिपार्टमेंट के अंदर। अब इसकी जो पोस्ट आई हुई है, पोस्ट आई हुई है, टोटल पोस्ट है, टोटल जो पोस्ट है वो कितनी है, वो अस्सी है। ये टोटल पोस्ट अस्सी ओनली फायरमैन की नहीं है, कहीं आप समझ जाओ कि पूरी टोटल फायरमैन की है। इसके अंदर दो दो चार दो चार पोस्ट हैं, तो उन सभी के मिलाकर हैं। लेकिन मैं आपको इस चैनल के ऊपर फायर से संबंधित डालता हूं, तो फायर की बताऊंगा मैं आपको, क्योंकि आप फायर वाले बंदे हो सब। तो ये इसके अंदर कुछ पोस्ट फायरमैन की भी है, तो यहां से आप इसको अप्लाई कर सकते हो। अब लास्ट जो आपका पॉइंट कुछ रहता है, मैंने इसके अंदर अगर नहीं बताया हो, वैसे तो मैंने कुछ कुछ भी नहीं छोड़ा, फिर भी अगर कुछ रह गया हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हो। चैनल पर अगर आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं इसी प्रकार की बेहतरीन वीडियो पाने के लिए, क्योंकि आपको इस चैनल के ऊपर फायर भर्ती से संबंधित, फायर भर्ती, फायर डिपार्टमेंट से संबंधित जितनी भी इंफॉर्मेशन आती है, चाहे सेंटर हुआ या स्टेट हुआ, किसी भी स्टेट की जो जॉब आती है, इस चैनल के माध्यम से आपको तुरंत मिलेगी। और अगर चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। और अभी तक भी आपने हमारे व्हाट्सएप ग्रुप, टेलीग्राम ग्रुप को नहीं ज्वाइन किया है तो उसको भी ज्वाइन कर सकते हो, क्योंकि वहां पर आपको तुरंत आते ही वहां पर मिल जाती है। फिर बाद में आपको डिटेल के अंदर मैं यूट्यूब पर आकर भी समझा देता हूं।
तो फिर फिर भी अगर आपका कुछ क्वेश्चन हो, अब जो ये है इसका जो फॉर्म है मैं भी अप्लाई करूंगा, तो इसको कैसे कैसे आपको अप्लाई करना है, क्या क्या उसके अंदर जो आपका फॉर्म फॉर्म आएगा उसके अंदर क्या क्या भरना है, वो सभी की एक वीडियो और बना दूंगा मैं आगे। तो अगर आप इसका भर रहे हो फॉर्म, कमेंट कमेंट कर देना। और भी आपको कुछ क्वेश्चन हो कि सर इससे संबंधित कुछ भी क्वेश्चन हो आपको, तो आप कमेंट करके पूछ सकते हो, हम उसका जल्द से जल्द रिप्लाई देने की कोशिश करेंगे। तो आज की इस वीडियो में यहीं तक, फिर अगली वीडियो नई खुशखबरी के साथ आपके लिए लेकर आते हैं। आज के लिए यहीं तक, जय हिंद, जय भारत।